तो हैलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मिद करता हूँ अच्छे ही होंगे दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पटना हावडा वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में जी हाँ दोस्तों पटना हावडा वंदे भारत एक्सप्रेस का सेडिल जो है जारी कर दि तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगी तुर वीडिव को लाइक करना और एक प्यारस्य कमेंट करना और अगर अगे तक आप ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर दिजएगा क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट मैं हमेशा लेकर आता रहता हूं तो चलिए दोस्तो बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट तो दोस्तो जैसे कि आप सब जानते ही होंगे कि अगले साल जनुवरी तक 75 वंदे भारत लॉंच करने की बात कही गई है तो यहाँ पर कोलकाता की राजधानी हावडा से बिहार की राजधानी पटना तक होते हुए वारा नसी चलाई जाएगी उसकी फुल टू फुल तयारी की जा रही है तो दोस्तो इसको मध्य नजर रखते हुए वारा नसी डिविजन के केमपेक्ट रखने की आधार पर डीपो बनाये जा रहे हैं और इसके साथ ही साथ वाशिंग डीपो पिट लाइट भी बनाई जा रही है और वही बनाई डीपो में केमपेक्ट टकनीक से बनाई जाने वाली वाशिंग पिट लाइन में लेचपी रेक और वंदे भारत रेक में प्राइमरी रख रखाओ की जिम्मदारी दी जाएगी और दोस्तों वहीं सेकेंड पॉइंट ये निकल के आ रही है कि वारा नसी से चलने के बाद पंडित दिन दयाल होते हुए हावडा तक 120 से 130 किलो मेटर परती घंटे की रफतार से चलेगी और दोस्तों जो third point ये निकल कर आ रही है सामने कि हावडा वारा नसी जो route है वो काफी ज़ादा busy route है और इस route पर अप cover जो तकनीक है उसको इस्तिमाल किया जा रहा है ताकि दो ट्रेनों के बीच कभी भी टकर ना हो सके क्योंकि यहाँ पर 130 से बढ़ा कर 160 km पर 30 घंटे की करेगी और वहीं आगर हम बात करें इस वन्दे भारत को चलाने के लिए ट्रेक की तो मैं आपको बता दो सुन्य नगर से घया तक का पेठ रियों का काम पूरा हो चुका है और दोस्तों साती साथ मैं आपको बता दू कि दिली से हावडा के बीच में भी वंदे भारत ट्रे पट्रेन को इस नोर्मल पट्री पे चलाना कोई आम बात नहीं और जैसा कि आपको भी मालूम होगा कि हावड़ा रूट में कई व्र्णी पर चलाना कोई आम बात नहीं इसलिए दोस्तों थोड़ा वक्त लगेगा इसके पट्रियों को अपकराइशन के काम भी काफी टेजी स किया जा रहा है और दोस्तों मैं आपकी जनकारी के लिए बता दू फिलाल अभी पटना से जितनी भी हावडा के लिए ट्रेने चलाई जा रही है वो लगबग 13 घंटे में अपना सफर तैय करती है मगर वहीं अगर हम वंदे भारत ट्रेन की बात करें तो ये आपको लगबग 8 घंटे में पटना से हावडा तक का सफर कवर करेगी और दोस्तों वहीं अगर हम इसके रूट मैप की बात करें तो ये वारा नासी से निकलने के बाद पंडित दिन दयाल उपद्याई दिलदार नगर बकसर आरा जकसन दानापूर जकसन के रास्ते होते हुए तब जाकर ये पटना पहुचेगी उसके बाद वहीं पटना से निकलने के बाद बक्तियारपूर के रास्ते होते हुए जहांजा उसके बाद आसन सोल माधोपूर के रास्ते होते हुए तब जाकर ये हावडा पहुचेगी और दोस्तो जो station मैंने आपको बताया इसी station पर इस वंदे वहर ट्रेन को चलाया भी जा सकता है क्योंकि दोस्तो ये काफी short route माना जाता है जो वाया गया को डर्मा वाले रास्ते से चलाया जा सकता है और दोस्तो अगर हम इसकी timing की बात करें तो ये हावडा सुभा 5 बचकर 55 मिनट पे खुलेगी और दोपहर में 12 बचकर 35 मिनट पर पठना पहुँच जाएगी और वहीं शाम को 4 बजे वारा नसी पहुचेगी तो दोस्तो फाइनिली 8 से 9 घंटे का समय लेगी ये 660 किलोमेटर को टैक करने के लिए जो हावडा से वारा नसी के बीच में पढ़ता है वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा से कमेंट जरू करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरू प्रेस कर दे तो दोस्तों मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा जय हिंद जय भारत